Hi everyone, I am Richa Sharma and you are watching Parcham. आपकी डिमांड पे आज का टॉपिक लेके आया गया है and that is cabinet ministers of India as on September 2022, यानी कि 2022 september तक जो भी कैबिनेट मंत्रालय में लोग हैं उन सभी के बारे में आज हम देखने वाले हैं कि कौन सी मिनिस्ट्री यानी कौन सा मंत्रालय किस व्यक्ति के पास है। ये टॉपिक हमने ऑलमोस्ट एक साल पहले किया था, september 2021 में ये टॉपिक लिया था, अक्टूबर में, और तब से लेके अभी तक में थोड़े बहुत उथल पुथल यहाँ वहाँ हुए हैं, डिपार्टमेंट चेंज हुए हैं, मंत्रालय चेंज हुए हैं, कुछ व्यक्ति बाहर चले गए हैं, तो वो सारा आज अपडेट देख लेते हैं। कैसे याद करेंगे? Mnemonics की मदद से याद करेंगे, यानी कि टेक्निक्स लगाने वाले हैं। सीधा सीधा डेटा है तो टेक्निक की मदद लेंगे। और आपको इस video के एंड तक मेरी कोशिश रहेगी कि सारी मिनिस्ट्रीज और मिनिस्टर्स मुंह जुबानी याद हों। जैसे कि आपके, अगर मैं आपसे पूछ लूं कि, अ, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स किसके पास है, तो आपको फटाफट से आंसर आ जाना चाहिए स्मृति जुबीन ईरानी के पास है। या फिर if I ask you जल शक्ति किसके पास है, तो गज सिंह शेखावत जी के पास है, राइट। अ, या फिर मैंने पूछा सिविल एविएशन मिनिस्ट्री किसके पास है, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के पास है। इस तरह से जैसे मैं आंसर दे पा रही हूँ आप भी दे पाए और चेक कर पाओगे। ये video देखिए, एंड में आपके लिए क्विक रिकॉल टेस्ट रखा है मैंने, 5 सवाल मैं आपसे पूछूंगी और आप खुद आंसर देख के चेक करेंगे सब कुछ याद हो गया नहीं हो गया। ठीक है, मेरा भी टेस्ट है, आपका भी टेस्ट है। On this note let us start with today's session. शुरुआत करेंगे प्रधानमंत्री के साथ में। सो, प्रधानमंत्री जी के पास में कौन-कौन से पोर्टफोलियोज हैं, तो सबसे पहला है मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनेल। ये पर्सोनेल है, पर्सनल नहीं है। पर्सनल यानी निजी, पर्सोनेल यानी कार्मिक, व्यक्तियों से जुड़ा हुआ होता है। पब्लिक ग्रीवेंस यानी जो भी लोक शिकायत होती है, एंड पेंशन, पेंशन मंत्रालय, तीनों सीधे प्रधानमंत्री के पास में है। फिर डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी यानी परमाणु ऊर्जा, and then department of space यानी अंतरिक्ष विभाग। तो जरूरी नहीं है कि तीनों प्रधानमंत्री को अपने पास रखने हैं, प्रधानमंत्री का डिसीजन होता है वो कौन सा पोर्टफोलियो अपने पास रखना चाहते हैं, और जो भी पोर्टफोलियो किसी और को नहीं दिया जाता मिनिस्टर को, पीएम वो भी अपने पास रख सकते हैं। तो अभी ये स्थिति है कि नरेंद्र मोदी जी के पास में ये तीन विभाग हैं। ठीक है, अच्छा यहीं पे आगे बढ़ने से पहले मैं दो टर्म्स के बीच में डिफरेंस थोड़ा सा ब्रीफ में समझा देती हूँ। एक होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और एक होता है cabinet ministers. ठीक है, क्या फर्क है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एक बड़ी टर्म होती है, उसमें ज्यादा लोग होते हैं, उसमें कैबिनेट मिनिस्टर शामिल होते हैं। So council of minister is a bigger term और उसमें एक हिस्सा होता है कैबिनेट मिनिस्ट्री का। उसके अलावा और कौन होते हैं? स्टेट मिनिस्टर्स आ जाते हैं, सेक्रेटरीज या सेक्रेटेरिएट के जो लोग होते हैं वो भी आ जाते हैं। So council of ministers is a broader term जिसमें कि कैबिनेट मिनिस्ट्री शामिल होती है। कैबिनेट शॉर्टर स्कोप रखता है। और ये सभी कौन, किसको रिपोर्ट करते हैं? प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करते हैं। पूरा council of ministers prime minister को रिपोर्ट करता है। चलिए, सो यहाँ तक की बात तो हो गई। अब एक एक करके मिनिस्ट्री लेते हैं और मिनिस्टर्स को याद करते चलते हैं। अच्छा, याद अगर आपको पहले से जिनके भी नाम पता है याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये तो कॉमन सेंस है ना, ना टेक्निक लगाने की ज़रूरत है ना याद करने की ज़रूरत है। जो आता है उसको स्किप करते जाइएगा। मैं ये मान के पढ़ाऊंगी आज की क्लास में कि जो भी बच्चे वीडियो देख रहे हैं उनको किसी भी मिनिस्टर का नाम नहीं आता, ठीक है। चलिए, सो सबसे पहले हम देखते हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, रक्षा मंत्रालय। बहुत समय से राजनाथ सिंह जी इसको देख रहे हैं। राजनाथ सिंह यानी कि हमारी ही, हमारी रक्षा मंत्रालय की बागडोर हमारे ही राज में है, कोई और नहीं देख रहा। इंडिया ही राज कर रहा है, इंडिया ही नाथ है, नाथ यानी जो संभाल रहा होता है। तो राज और नाथ ये आपके हिंट हो सकते हैं, ठीक है। राजनाथ सिंह, तो इंडिया की रक्षा पे राज इंडिया का ही है, इंडिया की रक्षा का नाथ इंडिया ही है। हम खुद ही हमारी रक्षा करनी है, हमें किसी और का आसरा नहीं चाहिए, ठीक है। छोटा सा हिंट है। न्यूज़ में बहुत सारे ऐसे नेम्स हैं जो पॉपुलर हैं, न्यूज़ में आते रहते हैं। थोड़ी भी अगर न्यूज़ देखते हो तो जो जो नेम न्यूज़ में सुने होंगे वो पहले से याद होने चाहिए। चलिए फिर हम आते हैं ministry of home affairs, ministry of cooperation. Ministry of home affairs यानी गृह मंत्रालय और मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन यानी सहकारिता मंत्रालय। ये कोऑपरेशन यानी एक दूसरे को कोऑपरेट करना नहीं, मदद करना नहीं है, सहकारिता जो कोऑपरेटिव्स होते हैं, है ना, ये नया बना हुआ मंत्रालय है। सो कंपैरेटिवली तो ये दोनों मंत्रालय किसके पास में है? ये है अमित शाह के पास में। अमित शाह जी का नाम 100% सुना होगा, नरेंद्र मोदी जी के साथ ही आपको कई बार न्यूज़ में देखने को मिल जाते हैं, चर्चाओं में देखने को मिल जाते हैं। सो गुजराती भाई दोनों, ऐसे भी याद रखिएगा। तो अमित शाह जी के पास है, देखो नरेंद्र मोदी जी ने देश संभाला हुआ है, अमित शाह जी ने घर संभाला हुआ है, गृह मंत्रालय संभाला हुआ है। और आ, वैसे तो कोऑपरेशन सहकारिता के लिए है, तो आप ऐसे याद रखिए कि नरेंद्र मोदी जी के साथ सहकारिता करते हुए देश चला रहे हैं। हिंट काफी रहेगा आपके लिए, ठीक है। चलिए बढ़े आगे। अच्छा, जब भी याद कर रहे हो ना, बहुत स्ट्रेस मत देना दिमाग पे, टेक्निक को रटने की ज़रूरत नहीं होती है। टेक्निक को थोड़ा सा सीन बना लोगे तो बस, मूवी देखने जाते हो तो क्या बैठ के मूवी याद करते हो, अच्छा इसके बाद ये हुआ था, अच्छा इसके बाद ये हुआ था, नहीं ना। तो जब एग्जाम देना होता है तो स्ट्रेस लेके पढ़ते हो, लेकिन जब एंटरटेनमेंट के लिए जाते हो एंजॉय करके पढ़ते हो। और दोनों में से कौन सी चीज़ें ज़्यादा याद रहती हैं? मूवी याद रहती है, चैप्टर याद रहता है? मूवी याद रहती है, क्योंकि स्ट्रेस नहीं लिया होता है और क्योंकि विजुअल चल रहा होता है। तो जब भी टेक्निक से याद करो, दिमाग के आगे सिर्फ विजुअल चलाना, यानी चित्र देखते चलो, कहानी देखते चलो, फील करते चलो, काम खत्म, टेस्ट में फुल स्कोर करोगे। आ जाओ, ministry of road transport and highways यानी सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय। बहुत सारे एक्सप्रेसवेज और हाईवेज बन रहे हैं देश में और उन सब में आप नाम सुनते होंगे नितिन गडकरी, नितिन जयराम गडकरी। कैसे याद रखें? रोड है, ट्रांसपोर्ट है, हाईवे है, चलो गड्डी चलाओ, गड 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 गड, एनफील्ड लग रही है ना, हाँ गाड़ी चला लो, कोई सी भी गड्डी चला लो। तो गड्डी चली गड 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 गडकरी साहब। सो Road transport and highways, Gadkari. याद रहेगा गड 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 गड्डी, गडकरी जी। फिर हम आते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स यानी कि विदेश मंत्रालय। इंडिया का जिस किसी भी दूसरे देश के साथ कोई भी लेन देन होगा, बातचीत होगी, इंटरनेशनल रिलेशंस होंगे, ये व्यक्ति पिक्चर में आएंगे और आते ही रहते हैं। नाम क्या है? सुब्रमण्यम जयशंकर, एस जयशंकर आपने सुना होगा, ठीक है। तो अब इनका क्या काम है बताइए? इंडिया की विश्व भर में जय हो, इंटरनेशनली, इंटरनेशनल अफेयर्स देख रहे हैं ना, एक्सटर्नल अफेयर्स देख रहे हैं, तो भाई घर में जो भी हो रहा है वो अलग बात है, लेकिन दुनिया भर में हमारी क्या होनी चाहिए? जय होनी चाहिए। एक्सटर्नली, देश के बाहर एक्सटर्नली हमारी जय होनी चाहिए, तो जयशंकर, ठीक है। और जिन्होंने पिछले साल का वीडियो देखा होगा उसमें मैंने ये याद कराया था, मैं दे देती हूँ, पुराने बच्चे भी अगर देख रहे हैं तो आपको पुरानी टेक्निक ही रिवाइज करवा देती हूँ, जल्दी रिविजन हो जाएगा। कि जैसे सब लोग हेलो नमस्ते करते हैं तो एस जयशंकर जी क्या बोलते हैं? जयशंकर। किसी भी देश के पीएम से या एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर से मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? जयशंकर। तो ये बहुत फनी सा सीन होगा, है ना। मान लीजिए बांग्लादेश की जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो नमस्ते या हेलो कर रही हैं और ये बोल रहे हैं जयशंकर, ठीक है। सो कुछ भी चीज़ फनी और वियर्ड देखोगे इमेजिनेशन में, वो स्टिक करेगी, याद रहेगी। इसलिए कार्टून्स बच्चों को बहुत याद रहते हैं, है ना। कोई जोक हम सुनते हैं हमें याद रहता है क्योंकि फनी होते हैं, वियर्ड होते हैं। चलिए हो गए गट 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 गड्डी, और हमें इंडिया की एक्सटर्नली जय करवानी है, तो external affairs minister Jaishankar, S Jaishankar. फिर हम आते हैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस यानी वित्त मंत्रालय। बजट के समय हम बहुत कोसते हैं इस मंत्रालय को। And ministry of corporate affairs यानी कि कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय। अब पहले तो इन दोनों मंत्रालयों को आपस में जोड़ लीजिए और फिर ये दोनों किसके पास है? निर्मला सीतारमन जी के पास है, वो याद कर लेते हैं। निर्मला सीतारमन सीधे याद रहनी चाहिए। देखिए पूरे कैबिनेट मिनिस्ट्री में दो ही महिलाएं हैं, there are only two females, one is Nirmala Sitharaman and the other is Smriti Zubin Irani. पूरे कैबिनेट मिनिस्ट्री में और कोई फीमेल नहीं है, तो इन दोनों के पोर्टफोलियोज तो सीधे सीधे हमें याद रहना चाहिए। पोर्टफोलियो मतलब कौन कौन सी मिनिस्ट्रीज इनके पास है, वो पोर्टफोलियो हो गया, ठीक है। तो बस सीधे याद रख सकते हो। फाइनेंस मिनिस्टर तो हैं, ये पता ही होगा, है ना। अब फिनेंस कॉरपोरेट जो होते हैं, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है, उनमें फिनेंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो कॉरपोरेट और फिनेंस दोनों साथ हैं, किसके पास है? निर्मला सीतारमन जी के पास है। डन, ओके। नेक्स्ट हम आते हैं पीयूष गोयल साहब जी के पास। कौन कौन से मंत्रालय हैं देखो, ministry of commerce and industry. ये कॉमर्स एंड इंडस्ट्री है, ये कॉरपोरेट था, ये कंपनीज वगैरह थी, ये इंडस्ट्री है, ऐसे समझिएगा, डिस्टिंग्विश कीजिएगा। सो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, वाणिज्य एवं उद्योग। फिर दूसरा मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल यानी कपड़ा मंत्रालय, कपड़े लत्ते, है ना। और फिर ministry of consumer affairs, food and public distribution यानी कि उपभोक्ता मामले, जो भी कंज्यूमर से रिलेटेड अफेयर्स होते हैं, खाद्य सार्वजनिक वितरण, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ग्रेन्स वगैरह जो भी करना होता है, खाने से related food grains supply etcetera etcetera, वो सब इनके अंडर में आता है। तो ये तीनों चीज़ें जोड़नी है हमें पीयूष गोयल से।
अब पीयूष गोयल जी के लिए तो क्या ट्रिक हो सकती है, हिंट हो सकता है, तो पीजी, पीजी हमने क्या ले लिया, इनके इनिशियल लेटर्स ले लिए पीजी। पीजी क्या होता है? पीजी होता है पेइंग गेस्ट। पेइंग गेस्ट यानी जो किराएदार होता है, जो गेस्ट के तौर पे रह रहा है लेकिन आपको पैसे दे रहा है। मामा चाचा नहीं जाते जाते पैसे दे जाते हैं, वो नहीं, जो हर महीने पैसे दे रहा है लेकिन वो गेस्ट है, वो घर उसका नहीं है, उसको कहते हैं पेइंग गेस्ट यानी किराएदार। तो पीजी हमने ले लिया। अब इमेजिन करो, चलो COMPETITIVE एग्जाम की तैयारी कर रहे हो अगर, या किसी भी लेवल पे अभी पढ़ाई कर रहे हो, आप जाके रहते हो तैयारी करने किसी इंस्टीट्यूशन गए हो और पीजी में रह रहे हो, या कॉलेज पढ़ने गए हो पीजी में रह रहे हो, ठीक है। अब पीजी में आप जो रह रहे हो ना, फील करना बस, जाओ चलो बैल्कनी में पीजी की खिड़की विड़की खोलो या बैल्कनी में जाओ और देखो आसपास क्या है। अरे यहाँ तो इंडस्ट्री है, कारखाने चल रहे हैं भाई, इंडस्ट्री है। फिर थोड़ी नज़र घुमा, अरे यहाँ तो टेक्सटाइल की फैक्ट्रीज है, बड़ी बड़ी चदरें और तकिए के कवर और खोलियाँ बन रही हैं, ठीक है, टेक्सटाइल देख लीजिए। और फिर एक और बार नज़र घुमा लो, तीन डायरेक्शन ही दिखेंगे ना, पीछे तो आप ही का कमरा है। तो एक तरफ आपने देखा बड़े बड़े इंडस्ट्री हैं, धुएं वुएं निकल रहे हैं, फिर आपने देखा अरे यहाँ पे तो टेक्सटाइल है, कपड़े बन रहे हैं, फिर आपने देखा अरे यहाँ तो राशन अनाज पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, यानी अगर मुझे उपभोक्ता को कुछ चाहिए तो मैं यहाँ जाके ले सकता हूँ। सीन दिख गया। अगर आपने अपने पीजी से ये तीनों चीज़ें देख ली तो आप ये बिल्कुल नहीं भूलेंगे कि पीजी यानी पीयूष गोयल जी के पास में तीन मिनिस्ट्री हैं, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, क्योंकि आपने इंडस्ट्री देखी है, कपड़ा यानी टेक्सटाइल, टेक्सटाइल देखी, और तीसरा consumer affair, food and public distribution. Okay, आगे चलते हैं, स्मृति जुबीन ईरानी जी पे आते हैं। और मैंने आपको कहा था दो ही लेडीज या फीमेल्स हैं पूरी कैबिनेट मिनिस्ट्री में, तो इनके कौन कौन सी मिनिस्ट्रीज हैं अच्छे से याद होना चाहिए। एक है ministry of women and child development, ठीक है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, महिला हैं और बच्चों का विकास और महिला का विकास सब इन्हीं के अंडर में दे दिया गया है। दूसरा है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, ये नकवी साहब संभालते थे पहले, ठीक है, लेकिन अब वो कैबिनेट मिनिस्ट्री में नहीं है और उनकी जगह ये मिनिस्ट्री किसको दे दी गई है, स्मृति जुबीन ईरानी जी को। अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय, माइनॉरिटीज से रिलेटेड जो भी कार्य होंगे वो इन्हीं के पास आ गए हैं, ठीक है। तो अब आप ऐसे भी देख सकते हैं कि क्योंकि जेंडर जो गैप है वो थोड़ा ज़्यादा है इंडिया में, तो फीमेल्स भी माइनॉरिटी में है, है ना, तो जिसके पास विमेन वाला डिपार्टमेंट है उसी के पास माइनॉरिटी अफेयर्स का डिपार्टमेंट है। और वैसे भी मैंने आपको क्या बताया, दो ही महिलाएं हैं, उनके पोर्टफोलियो याद रहने चाहिए। निर्मला सीतारमन जी के पास में क्या है, वित्त मंत्रालय यानी फाइनेंस डिपार्टमेंट और कॉरपोरेट अफेयर्स वाला, ठीक है। और स्मृति जुबीन ईरानी जी के पास में विमेन चाइल्ड डेवलपमेंट और माइनॉरिटी। ओके, बच्चे को माइनर भी बोलते हैं, फीमेल माइनर हैं, लिंक करना चाहो कर लो, लेकिन कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं, कुछ चीज़ें सीधे भी याद की जा सकती हैं।
नेक्स्ट हम आते हैं अर्जुन मुंडा जी पे। अर्जुन मुंडा जी कौन सा मंत्रालय देख रहे हैं? काफी समय से मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स यानी कि जनजातीय कार्य मंत्रालय इनके पास है। कैसे याद करवाया था पिछली बार? ब्राउन मुंडे, नहीं ब्राउन मुंडे नहीं कराया था मैंने, मैंने कराया था मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है, ठीक है। तो मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है क्योंकि ये है अर्जुन मुंडा। ऑफ बीट क्यों है जी? क्योंकि ये ट्राइबल अफेयर्स देख रहे हैं और ट्राइबल लोग जो होते हैं ना वो थोड़े ऑफ बीट होते हैं। ऑफ बीट यानी नॉर्मल ट्रैक से थोड़ा हटके होते हैं, थोड़े खास होते हैं, थोड़े अलग होते हैं। हम जिस तरह से रहन सहन और कल्चर को मिक्स कर लेते हैं ट्राइबल लोग नहीं करते हैं। They are very exclusive about their culture. तो ट्राइबल लोग एक्सक्लूसिव होते हैं और एक ट्राइबल मुंडा भी थोड़ा एक्सक्लूसिव या ऑफ बीट है। तो मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है, क्यों? क्योंकि वो ट्राइबल अफेयर्स देखता है। हो जाएगा याद? हाँ, नहीं तो आ, पिछली बार के कमेंट में किसी स्टूडेंट ने एक और कंट्रीब्यूट किया था ट्रिक कि ब्राउन मुंडे, ब्राउन मुंडे से भी कर सकते हो अर्जुन मुंडा को। और ट्राइबल लोग जो होते हैं अधिकतर उनके स्किन का कलर ब्राउन होता है, ठीक है। तो ट्राइबल लोग भी ब्राउन हैं एंड ब्राउन मुंडे से भी एसोसिएशन आप बिठा सकते हो। So I read your comments, आप लोग जो कंट्रीब्यूट करते हो मैं वो भी पढ़ती हूँ और कुछ चीज़ें बहुत अच्छी आप लोग बताते हो। So heart, thumbs up, thank you, well said, ये सब आपको मिलता है, तो कम्युनिकेशन बनी रहती है। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट मंत्रालय है ministry of law and justice, यानी कि कानून और न्याय मंत्रालय। लॉ और जस्टिस जो है, कौन देख रहा है इस मंत्रालय को? किरेन रिजिजू। किरेन रिजिजू। तो अब ये तो बहुत सिंपल है, देखो जीजू यहाँ आ गए आपके जीजू, जीजा जी, हमारे प्यारे जीजा जी, जिनके आगे जी पीछे जी हैं। सो जीजू, अब जीजू को जब भी आपकी दीदी की झगड़ा हो या किसी का भी झगड़ा हो रहा है, आप जीजू को ले आते हो, जीजू आप न्याय करिए, कौन सही है, दीदी सही है या मैं सही हूँ। जीजू फंस जाते हैं बेचारे। नहीं तो आप अपने जीजू को इमेजिन कर लीजिए कि वो COURT वोर्ट में है कहीं, लॉ एंड जस्टिस वो ही देखते हैं, तो बस काम हो जाएगा। जीजू लॉ एंड जस्टिस देख रहे हैं, ministry of law and justice. Next हम आते हैं, तीन मंत्रालय हैं अगेन, सॉरी दो मंत्रालय हैं, ये रेड कलर नहीं हुआ है, कोई बात नहीं। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, शिक्षा मंत्रालय, ठीक है, आप जो शिक्षा ले रहे हो ना, वो ये मंत्रालय कौन संभाल रहे हैं? धर्मेंद्र प्रधान जी। और फिर ministry of skill development and entrepreneurship, यानी कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। तो दो चीजें हैं, पढ़ना लिखना और कौशल या हुनर सीखना, है ना। पढ़ लिख के नौकरी करो या कौशल हुनर सीख के अपना काम करो, यही दो चीजें होती है ना। और ये दोनों एक ही व्यक्ति के पास है, धर्मेंद्र प्रधान। धर्मेंद्र प्रधान। तो अब धर्मेंद्र प्रधान, या तो आप ऐसे याद कर लीजिए कि यूथ के लिए पढ़ता कौन है? यूथ पढ़ता है। हुनर कौन सीखता है? यूथ सीखता है ना। पर आप यूथ से यूथ अफेयर्स कहीं कंफ्यूज मत कीजिएगा, है ना।
तो या तो आप ऐसे देख लीजिए कि स्टूडेंट्स के लिए प्रधान क्या है, पढ़ना और कौशल सीखना, तो धर्मेंद्र प्रधान याद हो जाएगा। नहीं तो धर्मेंद्र, धर्मेंद्र पाजी कौन है, एक्टर है ना, जय वीरू, धर्मेंद्र और अमिताभ जी। तो धर्मेंद्र जी को देख लीजिए, धर्मेंद्र जी ने दो चीजें ली हैं कि भाई बच्चों की पढ़ाई और उनको कामकाज सिखाना तो मेरे ऊपर छोड़ दो, धर्मेंद्र जी, बस। तो धर्मेंद्र प्रधान जी को हटा के धर्मेंद्र जी को ले लीजिए और दोनों मंत्रालय याद हो जाएंगे। हो गए? हाँ, पिक्चर देख लेना धर्मेंद्र पाजी की, बहुत जल्दी याद हो जाएगा। पढ़ा रहे हैं और सिखा रहे हैं, है ना। नेक्स्ट हम आते हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय यानी ministry of agriculture and farmers welfare. किसके पास है? नरेंद्र सिंह तोमर, नरेंद्र सिंह तोमर जी के पास में। कैसे याद रखें? अगर एग्रीकल्चर ना हो तो क्या होगा? जैसे आजकल बहुत से जो गांव के बच्चे होते हैं या जो परिवार हैं वो खेती छोड़ छोड़ के और शहरों की तरफ आ रहे हैं। अगर खेती पूरी तरह से बंद हो जाए, कृषि पूरी तरह से बंद हो जाए तो क्या होगा? तो मर जाएंगे हम, खाएंगे क्या? तो मर जाएंगे, तोमर जी, ठीक है। और यहाँ से हमने लिया एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर ना हो तो मर जाएंगे, इसलिए तोमर जी ने पहले एग्रीकल्चर संभाल लिया कि भाई मरो मत, हम एग्रीकल्चर की देखभाल कर रहे हैं, ठीक है, नरेंद्र सिंह तोमर। फिर हम आते हैं ministry of social justice and empowerment यानी सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। कीवर्ड ले लो, पूरा का पूरा नाम रटा हो ये जरूरी नहीं है, है ना। अगर आप सोशल जस्टिस भी याद रख लेते हो या मिनिस्ट्री ऑफ एम्पावरमेंट भी याद रख लेते हो, सोशल जस्टिस से ज़्यादा अच्छा याद रहेगा। सोशल जस्टिस यानी सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय किसके पास में है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार के पास में, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। मूवी देखिए वीर ज़ारा, वीर ज़ारा है ना, तेरे लिए हम हैं जिए हर आंसू पिए, शाहरुख खान एंड, एंड प्रीति जिंटा, ठीक है, है ना, वीर ज़ारा मूवी। तो उसमें देख लीजिए उनको सोशल जस्टिस इतने सालों बाद जाके मिलता है, है ना। अगर आपने मूवी देखी तो रिलेट कर पाओगे, शाहरुख खान सालों तक जेल में रहता है और दोनों बुढ़े हो जाते हैं, तब जाके उनको बुढ़ापे में सोशल जस्टिस मिलता है। तो वीर ज़ारा से वीर आप ले सकते हो, तो वीरेंद्र कुमार हिंट हो सकता है। तो वीर और ज़ारा को सोशल जस्टिस मिला था, है ना, बहुत बाद में। तो या तो ये कर लीजिए। अगर आप बोल रहे हो मैम ये तो बहुत कान घुमा के पकड़ने वाली बात है, कहाँ वीर ज़ारा हमने देखी नहीं है, कोई बात नहीं। तो वीर व्यक्ति ही कर सकता है सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट की बातें, है ना। कोई वीर होगा तो ही जाएगा आगे कि नहीं सोशल जस्टिस हमारा, हमको चाहिए ही चाहिए, हमें एम्पावर करना ही है पूरे समाज को। वीर व्यक्ति करेगा, बाकी तो अपने काम से काम रखेंगे। तो वीर व्यक्ति ही सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट की बातें करता है, ठीक है जी। कुल मिला के वीर डाल लीजिए। ओके, नेक्स्ट हम आते हैं Ministry of Health and Family Welfare, Ministry of Chemicals and Fertilizers. Health and Family Welfare यानी स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, Ministry of Chemicals and Fertilizers यानी रसायन और उर्वरक मंत्रालय। ठीक है, ये दोनों ही मंत्रालय हैं मनसुख एल मंडाविया साहब के पास में, राइट। अब देखिए, मनसुख, किसी भी व्यक्ति का मन कब सुखी रहता है? जब उसका परिवार कल्याण में हो, जब उसका परिवार सुखी हो, हेल्दी हो। और कोई भी परिवार हेल्दी या वेल या उसका कल्याण कब होगा? जब वो केमिकल्स फर्टिलाइजर्स वाला खाना न खा रहा हो, हेल्दी सब कुछ खा रहा हो, है ना। तो बस तीनों चीज़ें रिलेट हो, रिलेट हो गई। मन सुख, आपके पापा का मम्मा का मन सुख कब? जब आपकी हेल्थ और उनके पूरे परिवार का वेलफेयर हो रहा हो। ये कब होगा? जब आप केमिकल्स और फर्टिलाइजर से दूर रह रहे हो। तो बस हो गया ना रिलेट। तो chemical fertilizers, health and family welfare, Mansukh Mandaviya. Okay, ये Union Ministers पता होने से दो तीन बेनिफिट हैं। एक तो ऑफकोर्स एग्जाम में सीधा सीधा सवाल बन ही जाता है वनडे एग्जाम्स में। जब आप स्टेट या UPSC मेंस आंसर राइटिंग वगैरह करोगे, आप स्कीम्स पढ़ते हो अलग अलग मिनिस्ट्रीज की, मिनिस्टर्स के नाम याद होने से ऑफकोर्स बेनिफिट है। मिनिस्ट्री लिख रहे हो, मिनिस्टर भी बता दिया, या जब न्यूज़ में कोई न्यूज़ देखते हो मिनिस्टर्स याद होंगे, उनका नाम सुनते ही आपका अटेंशन जाएगा उस न्यूज़ पर, अरे मनसुख मंडाविया जी के बारे में हाँ हमने पढ़ा था, अच्छा अच्छा ये न्यूज़ है, वो न्यूज़ फटाफट रजिस्टर हो जाएगी। ठीक है, तो इट इज़ ऑलवेज एडवाइजेबल कि cabinet ministers, chief ministers, governors, सारे हाई COURT जजेस, है ना, चीफ जस्टिसेस जो होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए ताकि न्यूज़ से आप रिलेटेड रहो। चलो आगे बढ़ते हैं। देन हम आते हैं Ministry of Environment, Forest and Climate Change यानी पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। फिर Ministry of Labour and Employment यानी श्रम और रोजगार मंत्रालय। ये दोनों ही मंत्रालय किसके पास हैं? भूपेंद्र यादव जी के बारे पास। भूपेंद्र यादव कैसे याद रखेंगे? देखो, environment, forest and climate change, जब आपने कॉप 26 कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 या कभी भी एनवायरनमेंट की बात करते हो, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री की बात आती है, भूपेंद्र यादव जी का बा, की बात आती है ना, तो अब हम याद करते हैं कि ये मिनिस्ट्री इनके पास है। एनवायरनमेंट या फॉरेस्ट कहाँ उगते हैं? जमीन पे। जमीन को हिंदी में भू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भू, भूमि, भू, भू का मतलब जमीन होता है। तो जमीन से ही एनवायरनमेंट और फॉरेस्ट जुड़े हुए हैं और जमीन से ही लेबर जुड़ा हुआ है, श्रम जुड़ा हुआ है। जमीन पे ही तो काम करता है लेबर, है ना। जो आ, जो हम बोलते हैं अनएम्प्लॉयमेंट है या जो श्रमिक लोग हैं वो ज़मीन से ही खोद रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, तो वो पर्यावरण या फॉरेस्ट हो या वो श्रम हो, लेबर हो, दोनों किससे जुड़े हैं? भू से। भू यानी भूपेंद्र यादव, भू से ही भूपेंद्र यादव, भू से ही एनवायरनमेंट, भू से ही श्रम। ओके, रिलेट हो गया।
चलें आगे। मैं कुछ रिवीजन नहीं करवाऊंगी, मैं कोई बार बार रिपीट नहीं करवाऊंगी, आप सिर्फ एक बार सुनिए, विजुअलाइज कीजिए, कुछ फील करने जैसा है तो फील कर लीजिए, है ना, बिकॉज, अ, आपके हर एक बॉडी के सेल में मेमोरी होती है, तो तभी हमें हमारे एक्सपीरियंसेस याद रहते हैं। बचपन का भी कोई बहुत अच्छी कोई बहुत बुरी बात होगी हमें याद रहती है। Why? Because every cell of our body has a memory. तो जब आप कोई चीज़ फील कर लेते हो, किसी टेक्निक को फील कर लोगे, किसी चीज़ पे हंस लोगे, किसी चीज़ पे फनी फील कर लोगे या वियर्ड फील कर लोगे, वो याद रह जाएगा। ठीक है, इन्वॉल्व हो जाओ, कुल मिला के एक्सपीरियंस का पार्ट बना लो इन चीज़ों को। नेक्स्ट हम आते हैं ministry of parliamentary affairs, ministry of coal and ministry of mines, यानी संसदीय कार्य मंत्रालय, पार्लियामेंट संसदीय कार्य, मिनिस्ट्री ऑफ कोल यानी कोयला मंत्रालय और मिनिस्ट्री ऑफ माइंस यानी खान मंत्रालय। और ये तीनों ही किसके पास में है? प्रहलाद जोशी। प्रहलाद जोशी नाम सुन के कुछ याद आ रहा है? प्रहलाद, प्रहलाद है ना, क्यों, क्या याद आ रहा होगा? वो एक स्टोरी याद आ रही होगी जो स्कूल में बचपन में पढ़ते थे कि नरसिंह अवतार लेके भगवान विष्णु आए थे और हिरण्यकश्यपु की छाती फाड़ दी थी अपने नाखूनों से। क्यों हुआ था ये सब? प्रहलाद के चक्कर में, जो विष्णु भक्त था और उसके पिताजी मना करते थे विष्णु की पूजा मत करो, ठीक है। और फिर, अ, जो उसकी बुआ हैं प्रहलाद की, होलिका, उन्होंने अपनी गोदी में उसको बिठा कर जलाने की कोशिश की, लेकिन होलिका खुद ही दहन हो गई और प्रहलाद बच गए। ये कहानी थी ना, तो वही प्रहलाद आज हम लेते हैं। प्रहलाद को जलाने की कोशिश की गई थी, राइट। तो जलाते हम किससे? कोयले से, तो कोल मिनिस्ट्री आ गई, ठीक है। कोयला निकलता कहाँ से? खदानों में से, माइंस में से, तो माइंस मिनिस्ट्री आ गई, राइट। और एक और जगह ना बहुत जलाने वाली बातें होती हैं पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट संसद, और जब इनकी बहस सुनोगे तो ऐसा लगता है ओ हो हो कान जल गए हमारे, कितनी जलाने वाली एक दूसरे को बातें करते हो। तो पार्लियामेंट में भी जल भुन के कुछ लोग कोयला होते हैं, है ना। तो हमने जलने से प्रहलाद को एसोसिएट किया। अब ये पूरा एक सीन बनाइएगा। आपसे अगर पूछा जाता है कोयला मंत्रालय किसके पास है, आप बोलोगे कोयला, कोयला जलाने के काम आता है, जले थे प्रहलाद, तो प्रहलाद जोशी याद आ जाएंगे। आ, आपसे पूछा जाता है माइंस, माइंस, माइंस में से निकलता है कोयला, कोयला प्रहलाद, प्रहलाद याद आ जाएंगे। आपसे पूछा जाए पार्लियामेंट्री अफेयर्स कौन, अ, मिनिस्ट्री कौन होल्ड करता है, पार्लियामेंट्री अफेयर आपस में सब एक दूसरे को जलाते रहते हैं, कोई कोयले जैसा काला हो रहा है, कोई सुलग रहा है, और प्रहलाद के साथ भी ऐसा था, तो प्रहलाद ये शुरुआत में होगा, बाद में प्रहलाद जोशी सेटल हो जाएंगे दिमाग में। आपको कोयला मंत्रालय कोई पूछेगा तो आपको ये पूरा ट्रेवल नहीं करना, अच्छा कोयला जलाने के काम आता है प्रहलाद, ना, कोयला सुनते ही प्रहलाद जोशी निकलेंगे। वाई? बिकॉज आपकी मेमोरी का हिस्सा बन चुका है ये, राइट। तो इनिशियली आपको टेक्निक की ज़रूरत है, बाद में टेक्निक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो कोयला, खदान यानी माइन और पार्लियामेंट्री अफेयर, तीनों में प्रहलाद, प्रहलाद।
चलिए फिर हम आते हैं जल शक्ति मंत्रालय। अभी आग लग रही थी, अब जल शक्ति आ गया। ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति किसके पास है? गज सिंह शेखावत, गजेंद्र सिंह शेखावत है। मैं गज सिंह शेखावत बोल देती हूँ क्योंकि गज से मेरे को टेक्निक याद है, गजेंद्र सिंह शेखावत। अब देखिए जल शक्ति है, जल पानी, गज किसको बोलते हैं? हाथी को कहा जाता है, एलिफेंट को कहा जाता है गज। तो हाथी सूंड में भरता है पानी और बहुत शक्ति से फेंक रहा है, सीन बना लो, काम खत्म। तो जल शक्ति किसके पास है? जल शक्ति है गज के पास, हाथी के पास। गजेंद्र सिंह शेखावत याद आ जाएंगे, ठीक है, इसलिए मैं गजेंद्र सिंह शेखावत बोलती हूँ। टेक्निक नहीं जाती ना दिमाग से, और सामने ऑफ कोर्स लिखने में गजेंद्र ही आएगा, गज नहीं लिखोगे, हाथी नहीं लिखोगे। Next is ministry of micro small and medium enterprises, यानी सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय, एमएसएमई जिसको हम कहते हैं, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस हम बोलते हैं ना। तो ये किसके पास है? नारायण तातू राणे। नारायण तातू राणे, कई जगह नारायण राणे भी आपको लिखा हुआ दिखेगा, लेकिन पूरा नाम इनका नारायण तातू राणे है। तो हम तातू से याद रख सकते हैं बिकॉज थोड़ा यूनिक सा वर्ड है तातू। तो देखो जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, माइक्रो हो, बिल्कुल माइक्रो हो, मीडियम स्मॉल हो, मीडियम हो, जो बच्चे की कैटेगरी में आते हैं, हम उनसे ना कुछ अजीब अजीब से शब्दों में बात करते हैं। मम्मम पियोगे, है ना, नहीं पिट्टी पड़ेगी, तातू है तातू है, हाथ नहीं लगाना, जल जाओगे, ठीक है। तो ये अजीब अजीब से शब्द हम किन के साथ यूज़ करते हैं? माइक्रो स्मॉल और मीडियम साइज के बच्चों के साथ में। तो यही तातू एमएसएमई याद रखिएगा। तातू, तातू है, तातू है, जल जाओगे, नहीं नहीं हाबू है, तातू है, कैसे कैसे शब्द हम यूज़ करते हैं बच्चों के साथ, वो भी सोचते होंगे कहाँ आ गए हम। एनीवेज, सो तातू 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 किसको बोला? माइक्रो स्मॉल या मीडियम साइज के बच्चों को। तो एमएसएमई से तातू, नारायण तातू राणे। तातू याद नहीं आता अगर, मान लीजिए, मान लीजिए बिल्कुल क्रिएटिविटी नहीं है आप में, नारायण ले लो। हर छोटी छोटी बात में भी मम्मियों को, दादियों को, बुजुर्गों को देखा है, नारायण नारायण, क्या होगा आज की दुनिया का, है ना। माइक्रो स्मॉल मीडियम प्रॉब्लम्स में भी नारायण नारायण चालू हो जाता है। तो नारायण तातू राणे ऐसे कर लीजिए, डन। चलो, ministry of animal husbandry dairying and fisheries, यानी पशुपालन और डेयरी विभाग, पशुपालन डेयरी विभाग, पुरुषोत्तम रूपाला, पुरुषोत्तम रूपाला जी के पास है। कैसे याद रखें? पुरुषोत्तम, एक पुरुषोत्तम राम भगवान को कहा जाता था, है ना, पुरुषोत्तम नरोत्तम। पुरुषोत्तम यानी पुरुष, ऐसा पुरुष जो उत्तम हो, है ना, गुड, बेटर, बेस्ट। सो उत्तम पुरुष कौन है? जो दूसरे पुरुषों के साथ ही अच्छा व्यवहार ना करे, यानी ह्यूमन रेस के साथ ही अच्छा व्यवहार ना करे, एनिमल्स के साथ भी अच्छा व्यवहार करे, है ना। तो पुरुष उत्तम वही जो एनिमल्स के साथ भी अच्छा व्यवहार करे, मछलियों भी इंक्लूडेड है उसमें। सो एनिमल हस्बेंड्री, फिशरीज, ये उसी उत्तम पुरुष को दिया गया है जो इनके साथ अच्छा व्यवहार करेगा, पुरुषोत्तम। रिलेट हो गया, ठीक है। Coming over to Next ministry, ministry of RAILWAYS, rail मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन, दूरसंचार मंत्रालय, ministry of electronics and IT यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। ये तीन मंत्रालय हैं। किसके पास हैं? तीनों, तीनों हैं अश्विनी वैष्णव। अश्विनी वैष्णव, RAILWAYS बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है तो अश्विनी वैष्णव सुनने में आते रहते हैं। ये दोनों बहुत ज़्यादा नहीं आते सुनने में, पर अब आपको पता है कि अश्विनी वैष्णव की बात आ रही है तो RAILWAYS भी है, कम्युनिकेशन भी है, दूरसंचार और आईटी भी है। ठीक है, कैसे याद रखेंगे? देखो दो तीन तरीके हैं, दो तरीके, तीन तो मैं क्यों बताऊं आपको, मेहनत करो खुद भी। ए वी ले सकते हो एक तो, A V is audio visual, audio visual, A V से अश्विनी वैष्णव, ऑडियो विजुअल। तो ट्रेन्स जो RAILWAYS हैं, RAILWAYS में भी ऑडियो विजुअल फीचर हो कि भाई बैठे बैठे आप मूवी वूवी देख लो, ऑडियो विजुअल चल रहा है। या फिर आप देखो आप ट्रेन में जर्नी कर रहे हो, अपना लैपटॉप या टैब या कुछ खोला आपने और ऑडियो विजुअल देखते जा रहे हो और जर्नी कर रहे हो। ठीक है, तो RAILWAYS में बैठे बैठे आप बाहर के नज़ारे नहीं देख के ऑडियो विजुअल्स में लगे हुए हो, हो गया। कम्युनिकेशन, ऑडियो विजुअल से हम कम्युनिकेट कर रहे हैं, जैसे कि हमने फेस टाइम किया या हमने वीडियो चैट किया, ऑडियो विजुअल से हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आईटी भी हमें ऑडियो विजुअल से मिल रही है, है ना, या ऑडियो विजुअल से हम इंफॉर्मेशन हमारे तक पहुंच रही है, जैसे अभी आप ये वीडियो देख रहे हो। तो इन तीनों में ही ऑडियो विजुअल यानी एवी है और तीनों में ही अश्विनी वैष्णव है। ठीक है, दूसरा जो पिछले साल मैंने कराया था उन बच्चों को, तो अश्व लिया था हमने, अश्व यानी घोड़ा। एक समय होता था जब अगर आपको यहाँ से वहाँ कोई कम्युनिकेशन पहुँचानी है, इंफॉर्मेशन पहुँचानी है, तो आप घोड़े पे बैठ के जाते थे, है ना, डिस्टेंसेस कवर करने हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाना है, घोड़े पे, अश्व पे जाते थे। अब अश्व की ज़रूरत नहीं है, RAILWAYS आ गए हैं एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए। कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन भी अब घोड़े से पास नहीं की जाती है, I T Y T आ गया है। तो आप अश्व को भी रिलेट कर सकते हो इन तीनों से, और आप एवी यानी ऑडियो विजुअल को भी कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं आयुष मंत्रालय। कौन सा मंत्रालय? आयुष मंत्रालय। क्या है ये आयुष? आयुष है मिनिस्ट्री ऑफ आयुर्वेद, योग, नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्ध और होम्योपैथी। तो ये सब मिलके होते हैं आयुष मंत्रालय। और ये किसके पास है? ये है सर्बानंद सोनोवाल जी के पास, सर्बानंद सोनोवाल। तो आयुष्मान भव होता है ना, आयुष्मान भव, लंबी आयु हो आपकी, सब आनंद में हो, ऐसे आशीर्वाद मिलते हैं बड़ों से। पाँव छुओगे, उनके आगे धोख दोगे तो क्या बोलते हैं? आयुष्मान भव, खुश रहो, सब मंगल रहे, सब आनंद में रहे, बस। तो पाँव छुओ और सुनो आयुष्मान भव। और आयुष्मान, आप लंबी आयु वाले कब होगे या लंबी आयु किसको चाहिए होगी? जब जिसको आनंद में रहना होगा। तो बेसिकली हमने आशीर्वाद को, आयुष्मान भव को आनंद से एसोसिएट कर दिया, सब आनंद में रहे, भगवान आपका भला करे, आयुष्मान भव। ठीक है, चलो Next ministry, ministry of rural development यानी ग्रामीण विकास मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज यानी पंचायती राज मंत्रालय। दोनों ही गांव से जुड़े हुए हैं। देखिए ग्रामीण विकास और पंचायती राज, पंचायत गांव वाले एरिया में देखने को मिलेगी आपको, तो रूरल डेवलपमेंट पंचायती राज दोनों ही किसके पास है? गिरिराज सिंह जी के पास। गिरिराज, गिरिराज और पंचायती राज दोनों में आ रहा है राज। हाँ, ऐसे तो राजनाथ सिंह जी में भी राज है, वो कंफ्यूज मत करना, पर ये तो पता है ना राजनाथ सिंह जी तो हमारे कौन है? डिफेंस मिनिस्टर है। गिरिराज, गिरी दो चीज़ों के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। नारियल की गिरी होती है, है ना, जो खाते हैं हम, और गिरी पर्वत को भी बोलते हैं। जैसे मतलब ये मैंने इसलिए किया क्योंकि कृष्ण जी ने पर्वत, गोवर्धन पर्वत उठाया था। Don't take the other meaning of this. So Giri पर्वत के लिए भी कहा जाता है और गिरी नारियल की जो खाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, गिरी को भी कहा जाता है। सो, अब देखिए पर्वत जो है, गांव साइड आप जाओगे तो आपको छोटी-छोटी पहाड़ियाँ दिख जाएंगी, तो उससे भी आप गिरी एसोसिएट कर सकते हो कि आप छोटी-छोटी पहाड़ियाँ देखने के लिए रूरल एरिया में गए और वहाँ पंचायत चल रही थी, नहीं तो पंचायती राज गिरिराज, है ना, यहाँ भी राज बाद में आ रहा है, यहाँ भी राज बाद में आ रहा है, पंचायती राज गिरिराज, और पंचायती राज के साथ साथ हाथों हाथ क्या आएगा, रूरल डेवलपमेंट। बात खत्म। तो पंचायत क्या काम करती है? रूरल डेवलपमेंट तो इसी का काम करती है ना, एसोसिएट हो जाएगा। फिर हम आते हैं मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन यानी नागरिक उड्डयन मंत्रालय और मिनिस्ट्री ऑफ स्टील यानी इस्पात मंत्रालय, इस्पात मंत्रालय, और ये दोनों किसके पास हैं? ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के पास। ओके, अब देखो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के नाम में ही इंडिया है, देखो स्पेलिंग ध्यान से, सिंधिया में ही है इंडिया, इंडिया, और इंडिया उड़ रहा है, इंडिया ग्लोबल लेवल पे उड़ रहा है, डेवलपमेंट बहुत सारा हो रहा है। तो India because of the youth, हमारे यहाँ पे जो पॉपुलेशन है बहुत यंग पॉपुलेशन है, बहुत टैलेंटेड पॉपुलेशन है, इसके चक्कर में हम ग्लोबली उड़ रहे हैं, ठीक है। तो एविएशन मंत्रालय आप देख सकते हो, राइट, हमारा है भी ना उड़े देश का आम नागरिक, हमारा एक प्रोजेक्ट भी है। फिर मिनिस्ट्री ऑफ स्टील, तो इंडिया ना स्टील जैसा मजबूत है, बहुत जल्दी जंक नहीं लगनी हमको, हम बहुत लंबे समय तक चलने वाले हैं, बहुत मजबूत हैं, टिकाऊ हैं। सो स्टील की तरह टिकाऊ और सिविल एविएशन की तरह उड़ने वाले, ये दोनों फीचर्स किस में हैं? इंडिया में है। इंडिया से सिंधिया याद रख लेना। और वैसे तो ज्योतिर-, ज्योतिरादित्य सिंधिया कंपैरेटिवली, अ, यूथफुल यानी, अ, जवान युवा, अ, कैबिनेट मिनिस्टर माने जाते हैं, तो आप लोग जानते तो होंगे, मैं ऐसा, मुझे ऐसा लगता है, I don't know. बाकी next ministry of heavy industries, भारी उद्योग मंत्रालय किसके पास है? महेंद्र नाथ पांडे जी के पास है, M N P, M N P, Mahendra Nath Pandey, heavy industries. देखो भारी उद्योग है ना, तो जब, अ, कोई हैवी इंडस्ट्रीज में कुछ बन रहा है तो महिंद्रा एंड महिंद्रा की गाड़ियों में भर भर के जा रहा है, देख सकते हो ऐसा, महिंद्रा एंड महिंद्रा के व्हीकल्स महिंद्रा एंड महिंद्रा की गाड़ियों में भर भर के हैवी इंडस्ट्रीज में कुछ बन रहा है, बड़ी बड़ी मशीनें बन रही है, महिंद्रा एंड महिंद्राज में भर के जा रहा है। तो महेंद्र नाथ पांडे आप ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है। नहीं तो ऐसे कर लीजिए, पांडे जी क्या बन रहा है आजकल इंडस्ट्रीज में, कितनी मशीन बनाएंगे जी? बिहारी हैं, मुझे नहीं आती, पर पांडे सरनेम यूजली बिहारीज में होता है, तो थोड़ी बातचीत कर लो महेंद्र नाथ पांडे जी से हैवी इंडस्ट्रीज के बारे में, याद हो जाएगा। फिर हम आते हैं ministry of food processing industries यानी खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय। जो फूड प्रोसेसिंग होती है ना, फ्रेश फूड से सॉस, जैम या प्रोसेस फूड बनता है, राइट। इसको कौन देख रहे हैं? पशुपति कुमार पारस, पी के पी। पी के हो क्या? इतना प्रोसेस फूड कौन खाता है भाई? ऐसे भी कर सकते हो और ऐसे भी कर सकते हो कि पारस होता है ना, सॉर्सरर स्टोन बोलते हैं। अगर आप हैरी पॉटर फैन होंगे तो आप सॉर्सरर स्टोन को जानते होंगे, नहीं तो पारस पत्थर कहा जाता है जिसको छू दे सोना बना दे। तो आ, पारस जी, पारस जी क्या करते हैं, जिस खाने को छुएं प्रोसेस्ड बना दें, इनके पास ये पावर है। वेरी गुड। सो पारस जी जिस खाने को, जिस फूड को छुएं प्रोसेस्ड बना दें, इनके पास ये पावर है। पी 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 से भी कर सकते हो। Then coming over to power, ऐसी वाली नहीं, बिजली वाली। सो मिनिस्ट्री ऑफ पावर यानी बिजली मंत्रालय and ministry of new and renewable energy यानी नवीन एवं नवीकरणीय मंत्रालय। सो, बिजली विभाग विभाग ने, बिजली मंत्रालय और नवीन और नवीकरणीय मंत्रालय दोनों हैं राजकुमार सिंह के पास। किसके पास है? राजकुमार सिंह के पास। कभी ताना सुना है मम्मी से? मम्मियों से ही आते हैं ताने, पापा लोग से नहीं आते। पापा लोग से फिर सीधे पिटाई आती है जब मम्मी शिकायत करती है। सो, मम्मियों का कभी ये ताना सुना है? हाँ बहुत राजकुमार हो, बिजली चली जाए तो तुमसे पाँच मिनट बैठा नहीं जा रहा है, तुमको पंखे चाहिए हाथ के, हम बैठे बैठे पंखे करें तुमको। कभी सुना हो शायद, अगर तुम्हारे वहाँ लाइट जाती है ना, कि पाँच मिनट नहीं रुका जा रहा है, बहुत राजकुमार हो रहे हो या बहुत राजकुमारी हो रही हो, ठीक है, तो पावर चली जाए, आपसे पाँच मिनट नहीं रुका जा रहा, मम्मी गर्मी, मम्मी गर्मी, मम्मी गर्मी, हाय तौबा मचा देते हो, राजकुमार हो क्या यार? तो राजकुमार सिंह जी पावर, ठीक है। फिर मम्मी का ताना आता है, बोलो अपने पिताजी से, लगवाएंगे तुम्हारे लिए solar, renewable, renewable energy, new energy. वैसे भी जहां पावर आ गई वहीं पे रिन्यूएबल एनर्जी भी आएगी। भाई ऐसा थोड़ी होगा कि भाई नॉर्मल बिजली आप संभालिए, रिन्यूएबल आप संभालिए, आप एक साथ संभाल लीजिए राजकुमार जी, ठीक है। तो ये ये या फिर ऐसे भी देखो, इनके शौक राजकुमारों वाले, बिजली नहीं जानी चाहिए तो बोला लो बिजली विभाग वो पूरा मिनिस्ट्री ले लो, आपके यहाँ बिजली नहीं जाएगी। तो कुल मिला के बड़े राजकुमार हो, बड़े लाट साहब हो, है ना, ऐसे करके बिजली से जोड़ लीजिएगा, हो जाएगा। देन हम आ जाते हैं ministry of petroleum and natural gas यानी पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, और ministry of housing and urban affairs यानी आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय। दोनों ही मंत्रालय किसके पास हैं? ये हैं हरदीप सिंह पुरी जी के पास में। एक पुरी जी हमारे हैं दिलीप पुरी जी, एक हम हैं ऋचा शर्मा पुरी, और एक है हरदीप सिंह पुरी। हमारा कोई लेना देना नहीं आपस में, सिर्फ सरनेम सेम है।
कैसे याद रखेंगे? तो हरदीप सिंह पुरी जी को पूड़ी खाना बहुत पसंद है, जैसे मुझे बहुत पसंद है पूड़ी। पूड़ी खाई होगी ना, खीर पूड़ी, हलवा पूड़ी, हरदीप सिंह पुरी <laughs> पुरी। सो पुरी जी को पूड़ी खाना पसंद है, पर इनके घर में ना सरसों का तेल, मूंगफली का तेल, घी, इन सब में पूड़ी नहीं बनती है, पेट्रोलियम में पूड़ी बनती है। हम्म, हम्म, हम्म। पेट्रोल, इमेजिन, जल्दी से देखो, इतना महंगा पेट्रोल और तेल और उसके अंदर हरदीप सिंह पुरी जी के घर में पूड़ियाँ बन रही हैं। ठीक है, दिख गया, ओके। सो पेट्रोलियम में बनाते हैं हरदीप सिंह पुरी जी पूड़ी। और हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर, अब ये बोल सकते हैं मेरा हाउसिंग अफेयर है, मैं क्यों बताऊं हमारे घर में पेट्रोलियम में पूड़ी बनती है, आप कौन खामखा क्यों बताएं हम आपको, ठीक है। तो भाई ये शहरों में ही हो सकते हैं अजीब गरीब काम, बेचारे गाँव में तो कहाँ सीधे साधे लोग पेट्रोल में पूड़ियाँ तलेंगे, अर्बन एरियाज में ही होगा ना, है ना। अर्बन एरियाज में आप अपने हाउस में बैठ के पेट्रोल में पूड़ी तल रहे हो या केरोसिन में तल रहे हो या सरसों के तेल में तल रहे हो, हू केयर्स। सो पुरी साहब पेट्रोलियम में पूड़ी तलते हैं, this is his housing and urban affair, why should he tell you, बस याद रख लीजिएगा, दोनों याद हो जाएंगे। नेक्स्ट हम आ जाते हैं फटाफट से, I think that should be the last slide, let's see. Ministry of culture यानी संस्कृति मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म यानी पर्यटन मंत्रालय, ministry of development of north eastern region यानी पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय। तीनों किसके पास है? किशन रेड्डी, किशन रेड्डी जी के पास है ये। कभी सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं, रेडी होते हो ना, ऐसी थोड़ी चल जाते हो, नहीं जाते हो ना ऐसी, रेडी होके जाते हो। सो, अगर कल्चरल, कल्चर से रिलेटेड कोई त्योहार है, कोई फंक्शन है, तो हम रेडी होके जाते हैं। टूरिज्म पे जाते हैं, कहीं घूमने जाते हैं, तो ऐसे थोड़ी चले जाते हो, रेडी होके जाते हो। तो टूरिज्म में जाना है, टूरिस्ट बन के जा रहे हो या कोई टूरिज्म के चलते आपके घर आ रहा है, रेडी मिलोगे आप। और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, हम बहुत न्यूज़ में देखते हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को डेवलपमेंट की और मेन, मेनलैंड से जोड़ने की बहुत ज़रूरत है, है ना। तो इसके लिए भी रेडी करना है हमें, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को रेडी करना है हमें, डेवलपमेंट वगैरह करा करोगे एकदम टिच टॉप, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को भी क्या करना है, रेडी करना है। तो Kishan Reddy, culture, tourism, north eastern region development, done done done, okay. Ajay साहब, अनुराग ठाकुर जी, क्या क्या है आपके पास? इनके पास है ministry of information and broadcasting, जो भी सूचना और उस सूचना का प्रसारण करना, वो सब मंत्रालय इनके पास है। Ministry of youth affairs and sports, sports के क्षेत्र में अनुराग ठाकुर जी का नाम आता ही आता रहता है, क्योंकि हमारे युवा बहुत सारे स्पोर्ट्स लेके आते हैं, प्राइजेस लेके आते हैं। युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय, तो खेल मंत्रालय, यूथ अफेयर, इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग सब किसके पास है? अनुराग ठाकुर जी के पास। तो इनको बहुत अनुराग से, राग द्वेष से नहीं, अनुराग से मीठी मीठी वाणी में बोलना पड़ता है। क्यों? क्योंकि इंफॉर्मेशन को ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं, है ना, लठमार भाषा में थोड़ी बात करेंगे, अनुराग से बात करो, ठाकुर वाली टोन में नहीं, अनुराग से बात करो, क्योंकि इंफॉर्मेशन को ब्रॉडकास्ट कर रहे हो, ठीक है। और आप यूथ अफेयर्स देख रहे हो, यूथ के साथ ठाकुर वाला व्यवहार करोगे, यूथ सुनेगा नहीं आपकी, अनुराग से बात करो, ठीक है जी। और स्पोर्ट्स मिनिस्टर नहीं तो याद कर ही लोगे साथ में।
हम्म, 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 अभी नहीं। हाँ चलिए, so with this we are done learning all the cabinet ministries. खेल खेल में याद किया बिल्कुल, बच्चों वाले तरीके से याद किया बिल्कुल। अब आप मैजिक देखिएगा, आंसर कर पा रहे हो नहीं, टेक्निक के हिंट तक भी पहुंच पा रहे हो तो ताली बजा लेना खुद के लिए। मैंने कुछ पढ़ाया ही नहीं है, मैंने सिर्फ आपसे हंसी मजाक की कुछ बातें की हैं, कुछ रिवाइज नहीं करवाया है। पांच सवाल आपसे पूछने वाली हूँ, ठीक है, आपको बताना है कौन सा मिनिस्टर कौन सी मिनिस्ट्री को बिलोंग करता है, ठीक है जी। चलिए पहला सवाल आ रहा है आपके स्क्रीन पे, ये कोई प्राइज मनी नहीं है। चलिए, यूनियन मिनिस्टर ऑफ पंचायती राज, यानी पंचायती राज मंत्रालय, मंत्री होना चाहिए वैसे, पर मैंने मंत्रालय लिख दिया। पंचायती राज मंत्रालय किसके पास है? Who is the union minister of Panchayati Raj? Panchayati Raj, और इसी के साथ साथ रूरल डेवलपमेंट भी इन्हीं के अंडर में आता है। कौन है वो? क्या वो राजकुमार सिंह है, गिरिराज सिंह है, पुरुषोत्तम रूपाला है या भूपेंद्र यादव है? हिंट मैंने, सॉरी, चार ऑप्शंस मैंने बहुत टिपिकल से दिए हैं, बहुत ऑब्वियस नहीं किया है, डिफिकल्ट बनाने की कोशिश की है मैंने क्वेश्चन को, ठीक है। तो मिलते जुलते से ऑप्शंस हैं, चलिए पता करिए। पंचायती राज, राज मैंने आपको हिंट दिया था, Giriraj, Giriraj, very good. So the right answer is Giriraj Singh. साथ ही साथ ये भी ट्राई करो, है ना, ये भी ट्राई करना कि राजकुमार सिंह जी के पास कौन सा मंत्रालय है। राजकुमार है ना, राजकुमारों वाले शौक हैं, बिजली चले जाए तो पांच मिनट बैठा नहीं जा रहा, ministry of power, renewable energy, ठीक है। पुरुषोत्तम रूपाला कौन सा होगा? ट्राई करो, ये एडिशनल है, खुद का और नॉलेज चेक कर लो कि ये भी याद हो गया क्या। पुरुषोत्तम, पुरुष जो उत्तम होते हैं वो सिर्फ पुरुषों के साथ ही अच्छा व्यवहार नहीं करते, किसके साथ करते हैं? एनिमल के साथ भी करते हैं, एनिमल हस्बेंड्री, फिशरीज वाला मिनिस्ट्री। भूपेंद्र यादव, भूपेंद्र यादव, भू, भू फॉरेस्ट, एनवायरनमेंट, क्लाइमेट चेंज, और भू से जुड़ा हुआ लेबर है ना, श्रम मंत्रालय, तो ये भी आप चेक कर सकते हो। तो है तो एक सवाल, पर इसमें चार सवाल निकल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन ये रहा। और हाँ, अपना स्कोर ज़रूर से मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। मैं पांच सवाल पूछ रही हूँ, पांच में से आप कितने क्वेश्चंस का आंसर दे पाए हैं। और अगर आप सभी को एक एक क्वेश्चन मान के चलें तो बीस सवाल हो जाएंगे। जैसे आंसर करना है कर लो। आप मुझे फाइव में से भी अपना स्कोर ज़रूर से कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे। Union minister of minority affairs यानी अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय, माइनॉरिटी अफेयर्स, ध्यान करो किसके पास था, ट्राइबल नहीं है, माइनॉरिटी है, है ना। अश्विनी वैष्णव, धर्मेंद्र प्रधान, स्मृति जुबिन ईरानी या पशुपति, सॉरी पशुपति कुमार पारस, माइनॉरिटीज। हाँ, मैंने कहा था दो ही फीमेल्स हैं और उनके आपको याद होने चाहिए। तो विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट और माइनॉरिटी अफेयर किसके पास है? स्मृति जुबिन ईरानी जी के पास है। वेरी गुड। चलो अश्विनी वैष्णव जी के पास क्या क्या है सोचो। RAILWAYS याद आ गया, एवी ऑडियो विजुअल, रेलवे में बैठे हो ऑडियो विजुअल चला रहे हो, communication, information technology, right. Dharmendra Pradhan ji, Dharmendra जय वीरू, क्या क्या था? एजुकेशन और स्किल डेवलपमेंट वाला, हुनर कौशल वाला, है ना।
कीवर्ड तक पहुंच जाओ, ठीक है, पूरी मिनिस्ट्री का नाम रटा होना जरूरी नहीं है। पशुपति कुमार पारस, पारस सॉर्सरर्स स्टोन, किसी भी खाने को छूते ही क्या बना देते हैं? प्रोसेस्ड। तो प्रोसेस फूड इंडस्ट्री वाला जो मिनिस्ट्री है पूरा इनके पास है। अगला सवाल, टन टन, आंसर करो। ऐसे पढ़ाई करने लग जाओगे ना, ये मत बोलना कि मैम इम्पॉसिबल है, इतनी खेल खेल में नहीं होती पढ़ाई। होती है ऐसे खेल खेल में पढ़ाई, स्कूल में भी तो करते थे, छोटे बच्चे भी तो करते हैं। My daughter is in first class, first standard में, ऐसे ही पढ़ाती हूँ, पढ़ लेते हैं, खेल लेते हैं, साथ में हो जाता है। बड़ों के साथ भी ऐसा हो सकता है, पर इतना पेन और इतना टाइम नहीं है टीचर के पास स्कूल में ना, इतना पेन ले सकते हैं, ठीक है ना। जंगली भी तो कितने होते हो तुम लोग, क्लास में मस्ती इतनी करते हो। चलो, यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल्स, कपड़ा मंत्रालय, कपड़ा मंत्रालय कहाँ देखे थे कपड़े, सोचो। पीयूष गोयल, अनुराग ठाकुर, नारायण तातू राणे, गजेंद्र सिंह शेखावत, याद आ गया? कहाँ थे? पीजी में थे, इंडस्ट्री देखी थी, कपड़ा बनता हुआ देखा था, consumer affair, that food and distribution, है ना। तो पीजी से पीयूष गोयल। ये भी बताओ अनुराग ठाकुर जी, अनुराग से बात करनी है, कहाँ कहाँ? इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग जो करनी होती है, और स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं, यूथ अफेयर मिनिस्टर हैं। नारायण तातू राणे, तातू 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 जल जाएंगे, डोंट टच, किसको बोलते हैं हम? Micro small medium enterprises, okay. Gajendra Singh Shekhawat, गज गज, जल, जल शक्ति। ऑलराइट, फोर्थ क्वेश्चन, पांच सवाल आने वाले हैं और कमेंट जरूर करके बताएंगे। वन स्कोर भी आ रहा है तो भी बताओगे, नो प्रॉब्लम। कम स्कोर भी आ रहा है, अगर तीन से कम आपका स्कोर आ रहा है तो एक बार क्विक रिवीजन ले लेना, फाइव ऑन फाइव हो जाएगा, गारंटी। चलो, union minister of law and justice, law and justice कानून और न्याय मंत्रालय किसके पास है? कानून और न्याय। किशन रेड्डी, प्रहलाद जोशी, किरेन रिजिजू, अर्जुन मुंडा। जीजू जीजू लॉ एंड जस्टिस दीजिए हमें, ओके। चलो किशन रेड्डी जी का बताओ, आर यू रेडी? कब रेडी होते हैं हम? सांस्कृतिक प्रोग्राम, हाँ, तो कल्चर, टूरिज्म और ready north eastern development. Pralhad Joshi, Prahlad जलने से रिलेटेड था, कोयला, कोल, माइंस, और, और कौन जलाता है एक दूसरे को, कोयला करता है, कहाँ करते हैं? पार्लियामेंट में करते हैं, पार्लियामेंट्री अफेयर्स। अर्जुन मुंडा, मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है, क्यों है ऑफ बीट? क्योंकि कौन सी मिनिस्ट्री देखता है? ऑफ बीट ट्राइबल अफेयर्स देखते हैं। Okay, last question for you, और कमेंट करके ये भी बताना ऐसे पढ़ने में कितना मजा आया। हाँ चलो, यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टील, इस्पात मंत्रालय, Union minister of steel, steel. Hardeep Singh Puri, Sarbananda Sonowal, Mansukh L Mandaviya, Jyotiraditya Scindia. Steel, steel जैसा पावरफुल कौन है? इंडिया है। इंडिया किसके अंदर आ रहा है? सिंधिया के अंदर आ रहा है। So Jyotiraditya Scindia is the right answer. ये भी बताइए पुरी साहब, हरदीप सिंह पुरी किसमें पुड़िया तलते हैं? पेट्रोलियम में, तो पेट्रोलियम आ गया। और, और housing and urban affairs. Sarbananda Sonowal, सब आनंद में रहिए, आयुष्मान भवा, आयुष मंत्रालय। एंड मनसुख एल मंडाविया, मनसुख कब है मम्मी पापा का? जब, जब फैमिली वेलफेयर, हेल्थ, है ना। और कब होगा फैमिली वेलफेयर? जब फर्टिलाइजर्स, केमिकल से दूर रहेंगे। तो ये सारी मिनिस्ट्रीज और इसके साथ में we are done with today's session and we come to the end of the document. आज मैं कोई भी थॉट डालना भूल गई हूँ, तो आज का थॉट यही है कि पढ़ाई को ना हमने बहुत सीरियस बिजनेस की तरह ले लिया है, ज़रूरत नहीं है, है ना। हम सीख ही तो रहे हैं कोई चीज़, और कंसिस्टेंटली अगर सीख रहे हो, बिल्कुल एग्जाम टाइम में ही पढ़ना है और रात रात भर बैठ के पढ़ना है, रटना है, तब तो स्ट्रेस होना लाजमी है ना। फिर तो सिर्फ पढ़ाई में क्या, खेलने में भी स्ट्रेस होगा जब लास्ट मोमेंट पे किसी टूर्नामेंट की तैयारी करोगे, है ना। फिर तो, अ, पोइट्री लिखने में भी स्ट्रेस होगा, फिर तो जोक सुनाने में भी स्ट्रेस होगा, हर चीज़ में स्ट्रेस होगा अगर लास्ट मिनट पे की जा रही है। अगर कंसिस्टेंटली कर रहे हो, इंजॉय कर करके वो प्रोसेस किया जा सकता है। पढ़ाई is not stressful, our habits make it stressful. तो मस्त रहो, अच्छे से पढ़ा करो, स्ट्रेस फ्री तरीके से पढ़ा करो। कमेंट करके जरूर बताना कितना स्कोर रहा। I see you, I will see you very soon in another video. Take good care of yourself. क्या क्या पढ़ना चाहते हैं जल्दी से कमेंट करके वो भी बता दीजिए। टाटा।